देखिए एक मैट्रिक्स पे बेस्ड क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है समझिएगा। M equal to five by two, three by two, minus three by two, minus one by two, then which of the following matrices equal to m का पावर 2022, यानी आपको m की पावर 2022 बताना है। अब इस तरह का जब भी कभी क्वेश्चन आए तो आपको इसमें ऑब्वियसली इसमें टेक्निक यही होती है कि आप इसको मैथमेटिकल इंडक्शन से करते हैं और m है आपका, m आपका ऐसा है five by two, three by two, minus three by two और माइनस वन बाई टू। अब m स्क्वायर से ये क्लियर हो जाएगा कि आंसर कौन सा हो सकता है और कौन सा नहीं। तो सबसे पहले तो m स्क्वायर या m क्यूब से, तो अगर मैं m स्क्वायर करूं तो five by two, three by two, minus three by two, minus one by two into, जब भी ऐसे क्वेश्चन आए तो थोड़ा केयरफुल करिएगा, बहुत कम टाइम में होगा पर ध्यान से करिए। अब जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो इस रो का इस कॉलम के साथ करेंगे, इस रो का ये जो रो है इसका इस कॉलम के साथ करेंगे, तो आप लिखेंगे twenty five by four minus nine by four, यानी सिक्सटीन बाय फोर, तो ये मिलता फोर। ऐसे अब इस कॉलम का इसके साथ करेंगे तो fifteen by four minus three by four, twelve by four मतलब आपको मिलता थ्री ओनली। यहां पर करते हैं इसके साथ तो minus fifteen by four minus of three by four, यानी माइनस एटीन ये मिलता आपको। देखिए अब इस कॉलम का, इस रो का, सॉरी इस कॉलम के साथ करोगे तो minus fifteen by four minus of minus minus plus three by two four, तो माइनस ट्वेल्व, तो ये मिलता माइनस का थ्री। एंड लास्ट जब आप करते मल्टीप्लाई तो आपको मिलता minus nine by two plus one by four, यानी आपको मिलता माइनस का टू। यानी एम स्क्वायर से एक बात कंफर्म हो गई कि ऊपर वाले दोनों पॉजिटिव थे तो पॉजिटिव ही रहे, नीचे वाले दोनों नेगेटिव थे तो नेगेटिव ही रहे। तो अगर आप इस लॉजिक से देखें तो ये आंसर में ये नहीं हो सकता, ये तीन नेगेटिव है, ये नहीं हो सकता। अब ये दो आंसर में से कोई एक हो सकता है, वो भी हम बड़े इजीली बता देंगे। ये क्यों? क्योंकि दोनों नीचे नेगेटिव होना चाहिए, तीन नहीं है ना। अब एक बात समझिए, ये फाइव बाई टू है, ये फोर है, तो हम इसको फोर को बाय टू के टर्म में लिखें तो eight by two, six by two, minus six by two, minus four by two लिख सकते हैं। यानी अगर यहां फाइव था तो यहां एट है, तो एम क्यूब में ये थ्री बढ़ा देंगे तो eleven by two, nine by two, minus of nine by two, minus of seven by two ऐसा आएगा। यानी थ्री से बढ़ रहा है ये। तो अगर मैं फाइव बाई टू को समझूं तो फाइव बाई टू से ही हमें काफी कुछ हेल्प मिल जाएगी। कैसे मैं बताता हूं कि जब हम फाइव बाई टू को देखेंगे तो फाइव बाई टू को आप लिख सकते हो three plus one by three plus two by two, यानी वन प्लस आप ऐसा लिख सकते हो थ्री बाई टू प्लस वन। ऐसे ही आप बेटा एट बाई टू को लिख सकते हो two into three by two plus one.
यानी six by two plus two eight by हो जाएगा। तो इसका मतलब थ्री का मल्टीपल होना चाहिए, ये थ्री का मल्टीपल होना चाहिए और बाय टू। तो अगर मैं इसमें जाऊं तो टू में, तो आखिरी में जाऊंगा तो कितना होगा बताइए? ये टू, यहां पर देखिए ध्यान से, ये हो गया वन, यहां पर हो गया one into three, two into three, तो two zero two two into three by two plus one लिखते हैं आप, ये कैंसिल कर सकते थे। One zero one one into three plus one यानी three zero three three plus one, तो थ्री जीरो थ्री फोर इसमें है, इसमें नहीं है, तो ये इसका करेक्ट आंसर हुआ, राइट।